दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr CB Singh. और अगर आपने आपके यहाँ एच एफ है, एच एफ जो जिसको हम Holstein Frisian बोलते हैं, वो गाय अगर आपके यहाँ है या आप उसको रखने का आप मन बना चुके हैं, दोस्तों आप यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए है। और आप ये इस वीडियो को आखिरी तक देखना ना भूलें, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं डिस्कस करूँगा वो तीन ऐसी बड़ी प्रॉब्लम्स जो एक्चुअली इस गाय के साथ जुड़ी हुई हैं, क्योंकि ये हाई यील्डिंग एनिमल है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है और इंडिया में बहुत तेज़ी से अडॉप्ट कर रहे हैं लोग इसको। और मैं देख रहा हूँ कि जैसे जैसे इसका मिल्क प्रोडक्शन आप ज़्यादा लेने की कोशिश करते हैं, वैसे वैसे इसके साथ जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी जुड़ी हुई हैं। तो तीन ऐसी प्रॉब्लम्स जिनमें आपका बहुत सारा पैसा निकल जाता है, दूध के माध्यम से आप कमाई करते हैं, लेकिन उन प्रॉब्लम्स के कारण कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट कम होता है। तो दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट मेरी आप लोगों से कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें। और एच एफ जो फार्मर्स हैं जिनके पास एच एफ गाय है वो उनको तो ये वीडियो देखना ही चाहिए, लेकिन अगर आपके पास कोई हाई यील्डिंग एनिमल है जो ज़्यादा दूध देने वाला है उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा लाभदायक वीडियो होगा। तो वो तीन कौन सी प्रॉब्लम्स हैं मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहली प्रॉब्लम है जो एच एफ गाय के साथ आती है, वो है लेमनेस या एसिडोसिस की। एसिडोसिस मतलब जो उसका जो रूमेन है उसके अंदर जो एसिडोसिस हो जाती है, उसका पीएच नीचे चला जाता है, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। उसके कारण लेमनेस डेवलप होती है और उसका कारण एक ही है कि वो ज़्यादा दूध जब देती है तो आप उसकी फीडिंग, उसको बहुत ज़्यादा अनाज खिलाने लग जाते हैं, उसकी फीडिंग में बहुत ज़्यादा फीड का जब उपयोग करते हैं क्योंकि वो मिल्क प्रोडक्शन में है, तो उसमें एसिडोसिस डेवलप होती है, उसके कारण लेमनेस डेवलप होती है, आ, मतलब लंगड़ापन, वो लंगड़ा के चलने लगता है, जिसके कारण उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वो डिस्कम्फर्ट हो जाता है और वो धीरे धीरे एनिमल ख़राब होने की शुरुआत हो जाती है और इसमें बहुत बड़ा लॉस होता है आपको। तो आप किस तरीके से रोकथाम कर सकते हैं वो ज़रूर आप इसमें देख लें कि मैं आपको बता रहा हूँ कि उसको रोकथाम किस तरीके से कर सकते हैं। तो एच एफ गाय जब भी आप लेकर आते हैं या आपके फार्म पे अगर है तो सबसे पहले आप एसिडोसिस से उसको बचाएं। तो उसमें आप देखें कि उसका जो राशन है उसको बैलेंस करके दें, मतलब जो सूखा चारा उसको अवश्य दें, ग्रीन फॉडर अवश्य दें, ताकि उसका रूमन का पीएच ठीक बना रहे। और उसके लिए दो चीज़ें ज़रूर अपना लें आप, जो मीठा सोडा मैं बोलता हूँ, जो बफर बोलता हूँ, वो दे दें उसको 50 ग्राम पर डे पर एनिमल। और साथ में आप एक बायोटीन या जिसको हम जो जो विटामिन एच बोलते हैं या बायोटीन जो बोलते हैं, जो मार्केट में कई सारे ब्रांड उसके अवेलेबल हैं, वो ज़रूर से दें ताकि उसके जो हूफ हैं, जो आप देखते होंगे कि उसके जो खुर हैं उनमें प्रॉब्लम आती है, तो वो उसमें भी लाभदायक होगा। तो आपको मैंने इसमें तीन चीज़ें बताई हैं कि सबसे पहले उसका राशन को बैलेंस कर लें, दूसरा जो है उसका जो मीठा सोडा या बफर का उपयोग करना है, और तीसरा जो है वो है विटामिन एच या बायोटीन का उपयोग करें। उसके बाद जो दूसरी जो प्रॉब्लम है वो है मैस्टाइटिस या थनों में सूजन। आ, दोस्तों हम सभी जानते हैं कि ये जो गाय है, जो एचएफ है स्पेशली, जो इसको हम दूध की मशीन बोलते हैं, बहुत ज़्यादा दूध देती है ये, और इसमें लेकिन मैस्टाइटिस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। अब आप समझें इस बात को कि क्यों ऐसा होता है एक्चुअली। तो सबसे पहली जो इसका कारण है वो है अगर जो हाई यील्डिंग एनिमल है और उसमें एसिडोसिस की प्रॉब्लम आती है तो ये उसके उसमें चांसेस ज़्यादा होते हैं कि मैस्टाइटिस डेवलप हो जाए, मतलब थनों में सूजन आ जाए या उसके जो टीट्स हैं, जो थन हैं, वहाँ से ब्लड आने लग जाए, क्लॉट्स आने लग जाएँ या पस आने लग जाए। ये बहुत बड़ी समस्या है। तो आपको पहली जो मैंने प्रॉब्लम डिस्कस की थी एसिडोसिस से तो बचाना ही है, और जो मैस्टाइटिस के लिए और क्या कर सकते हैं, तो जैसे कि हम सभी जानते हैं साफ़ सफाई बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप इसमें टी डिप जो होता है, जो थन को डुबाने के लिए आता है, जो हम मिल्किंग करके जब उसको एनिमल को जहाँ कंप्लीट मिल्किंग करते हैं उसके बाद उसका जो थन का सुराख है वो करीब करीब 20 मिनट तक खुला रहता है, जिसके माध्यम से बैक्टीरिया अंदर प्रवेश कर जाते हैं और जब बैक्टीरिया प्रवेश कर जाते हैं तो वहाँ पे मैस्टाइटिस या सूजन या ये जो ब्लड में जो क्लॉट्स आने हैं ये प्रॉब्लम क्रिएट करने लग जाते हैं। तो एक्चुअली क्या, मिल्किंग के बाद एनिमल बैठ भी जाता है ज़मीन पर, तो सफाई रखनी है और वो छेद जो है, जो जो उसका जो टीट का जो पोर है वो जल्दी से बंद हो जाए, हमें ये प्रयास करना। उसके लिए आप टीट डिप का उपयोग करें या स्प्रे का उपयोग करें जो मार्केट में अवेलेबल है। अगर वो भी नहीं है तो आपको एक तरीका मैं बता रहा हूँ, आप मार्केट से बीटाडीन ले आएँ, बीटाडीन और 50% बीटाडीन और 50% आप ग्लिसरीन ऐड कर लें और उसके साथ उसको थनों में आप उनको थन को उसमें डुबा दें, ताकि वो अंदर एक ग्लिसरीन और ये बीटाडीन एक एक लेयर बना लेगा ताकि वो छेद बंद हो जाए और अगर कोई जर्म या बैक्टीरिया वहाँ पे है तो उसको ख़त्म कर देगा। तो इस सॉल्यूशन को आप आ, कुछ दिनों तक उपयोग कर सकते हैं। जैसे ही उसका कलर चेंज होता है आप इसको चेंज करते रहें।
दोस्तों इस और बेटर तो यही है कि आपको मार्केट में अगर कोई स्प्रे अवेलेबल है तो उसके साथ कर लें तो ज़्यादा बेटर है, नहीं है तो मैंने जो तरीका बताया है आप इसको अपना सकते हैं। उसके बाद आप मैस्टाइटिस से बचाने के लिए अब मिल्किंग मेथड्स जो मैं हमेशा बताता हूँ, लोगों को बात करता हूँ कि आप किस तरीके से मिल्किंग करते हैं एनिमल की, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा यूज़ करें full hand method. Full hand method से ही आप मिल्किंग करें या फिर आप मशीन मिल्किंग करें। ये दोनों का जो प्रिंसिपल है वो उसमें बहुत आराम में होता है। उसका थन, उसका वो जो एनिमल, इससे दो तीन फ़ायदे होते हैं। एक तो उसके थन सुरक्षित रहते हैं, उनकी मांसपेशियां मजबूत रहती हैं और साथ में उसको इन्फेक्शन का डर नहीं रहता, क्योंकि अगर आप इस तरीके से मिल्किंग करते हैं, जो मैं अक्सर देखता हूँ 90% लोग इसमें उसकी मांसपेशियां बार बार ये अंगूठे के कारण वहाँ से कमज़ोर हो जाती हैं और कमज़ोर होने के कारण वहाँ पे इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप हमेशा फुल हैंड मेथड का यूज़ करें या फिर मिल्किंग मशीन का उपयोग करें तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। दोस्तों, जो तीसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है इनफर्टिलिटी। मतलब आपका जो गाय है, क्योंकि वो हाई यील्डिंग है, बहुत ज़्यादा दूध देती है, दूध के माध्यम से उसके पोषक तत्व बाहर हो जाते हैं और बहुत सारे जो पोषक तत्व उसके शरीर के माध्यम से भी बाहर निकलते हैं। ऐसे में बहुत मुश्किल हो जाता है कि उसके लिए हम जो पोषक तत्वों की भरपाई कर पाएँ। तो होता क्या है कि वो इनफर्टिलिटी शो करता है, मतलब वो बांझपन शो करता है, या तो वो ठीक से हीट पे नहीं आएगा। कई बार ऐसा होता है कि उसकी हीट बहुत लंबी हो जाती है या कंसीव नहीं करता है या उसके अंदर सिस्ट बन जाते हैं। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है एक्चुअली एचएफ में। मैं देखता हूँ दो तीन साल के बाद ये प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है। तो इससे बचने के लिए आपको एक सबसे बेहतरीन जो काम करना है, स्टार्टिंग से ही, शुरुआत से ही उसको एक अच्छा सा चिलेटेड मिनरल मिक्सचर आपको देना प्रारंभ करना है। चिलेटेड मिनरल मिक्सचर देने से उसको, उसके अंदर अवशोषण बहुत अच्छा होगा, मिनरल्स बहुत अच्छे से यूज़ हो जाएंगे। और जो मिल्किंग एनिमल है, जो दूध में है, उसको 100 ग्राम पर डे पर एनिमल देना है, और अगर वो दूध में नहीं है तो उसको 50 ग्राम प्रतिदिन आपको चिलेटेड मिनरल देना चाहिए। और जो मैंने बताया एक सबसे पहला जो पॉइंट था एसिडोसिस, अगर आपने एसिडोसिस को कंट्रोल कर लिया तो ये जो प्रॉब्लम है ये और ऑलमोस्ट आप ये मान के चलिए 70% आपकी ये प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी। तो सबसे पहले आपके दिमाग में एक ही चीज़ आना चाहिए कि एसिडोसिस इन सारी समस्याओं का जड़ है। जो एसिडिटी जो उसके रूमेन में जो होती है उससे उसका पीएच डाउन होता है। पीएच डाउन होने के कारण उसका जो माहौल है वो गड़बड़ होने के कारण जो पोषक तत्व हैं वो प्रॉपरली उपयोग नहीं हो पाते, यूटिलाइज नहीं हो पाते और वो गोबर से पास हो जाते हैं। इस कंडीशन को पहचानने के लिए आप गोबर को ज़रूर देखें, चेक करें। डेली आप गोबर को ज़रूर चेक करें। एक बार उस एनिमल के आप पीछे से चक्कर लगाएं और आप देखें कहीं किसी एनिमल का, आपके जो पशु हैं, जो गाय है, उसका गोबर अगर लूज़ है, अगर गोबर ढीला है, अगर उसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं कि वो नीचे टपकते ही अगर बिखर जाता है, तो आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। तुरंत जाइए, डाइट में चेंज करिए, टीएमआर बनाइए और देखिए कि उसको आप प्रॉपरली वो उस रेशो में दे रहे हैं कि नहीं। जो कॉन्सेंट्रेट है, मतलब जो फीड है, ग्रीन फॉडर है, या जो आपका ड्राई फॉडर है, या जो भूसा है, वो प्रॉपर रेशो में आप टीएमआर बना के दीजिए, उसको करेक्ट करिए, क्योंकि ये आपके लिए जो गोबर की जो कंसिस्टेंसी जो मैं बोल रहा हूँ अगर गीला है तो ये अलार्म है आपके फार्म पे कि सतर्क हो जाइए। तो इसको ख़त्म करिए और इसको ख़त्म करने के लिए मैंने हमेशा आपको बताया है कि बफर का ज़रूर यूज़ करिए, टीएमआर बनाइए और एनिमल को खिलाइए। दोस्तों ये तीन जो प्रॉब्लम मैंने मेजर जो मेरे दिमाग में थी, जो मैं सुनता हूँ फार्मर्स से, जो मैं देखता हूँ फील्ड में, वो मैंने डिस्कस की हैं। उनके तरीके भी बताएं कि किस तरीके से आप उसको उससे उनको बचा सकते हैं एनिमल को। लेकिन अगर आपके दिमाग में और भी कोई उससे रिलेटेड कोई परेशानी है या प्रॉब्लम है तो वो कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर लिखना, ताकि मैं आने वाले वीडियोस में उस पर भी बात कर सकूं। दोस्तों यूं ही प्यार बनाए रखें। जय हिंद।